एई गाईज देशी शुवो और विलकाम बैक टू माई चैनल वित अनधर ब्रैंड निव वीडियो तो गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको इंडिया में अपकमिंग या माहा वाइज़ेडेफ आर्ट 25 के बारे में बताऊंगा इस वीडियो में हम जानेंगे इस बाइक का प्राइज, फीचर्स और कब तक इंडिया में आएगा सब कुछ डिटेल्स में लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना क्योंकि मैं इसी तरह का बाइक रूलेटेटर वीडियो लाता रहता हूं सो गाइस चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहां पर मैं आपको इंडियान मार्केट में इस बाइक का क्या कुछ प्राइस हो सकता है बाइक का स्पेसिफिकेशन, माइलेज, टॉप स्पीड इन सब चीज़ों के बारे में डीटेल्स में बता हूंगा इस बाइक का प्राइस है प्रॉक्स 2,80,000 सम्तिंग होने वाला है बाइक हमें 249 CC इंजिन 35 HP पावर के साथ इंडियान मार्केट में देखने को मिलेगा और यहाँ पे इस बाइक का माइलेज 37 किलो मेटर पर लिटर होने वाला है और यह बाइक हमें इंडिया में कैन मेटलिक, मैट डर्क ग्रे मेटलिक और डीप पर्फलेश ब्लू मेटलिक में हमें देखने को मिलेगा अगर बाइक के की फीचर्स के बाड़े में बात की जाए तो यहाँ पे हमें R1 से इंस्पार्ट एग्रेसिव डिजाइन देखने को मिलता है और इसी के साथ dual LED headlamps, sleek LED tail lamps, LED pilot lamps, full digital multifunction LED console, 3-1 main switch, upside down front rocks, lightweight diamond type frame, 8 valves, liquid cold fuel injected engine, VVA technology assist and slipper clutch, disc brakes with ABS, stylish alloy wheels with tubeless tires मिलता है इस बाइक का maximum power होगा 35 HP at 12,000 RPM और peak torque 23 Nm at 10,000 RPM होगा बाइक का मैलेट जैसे की मैंने पहले ही आपको बताया था 37 km per liter हो सकता है और top speed यहाँ पे 173 to 175 km per hour हो सकता है और यह बाइक 0 से 100 में पहुचने के लिए सिर्फ 7 seconds time लेता है बाइक के फ्रेंट में हमें 41 mm KYB inverted fox और rear में swing arm linked KYB monoshock suspension मिलता है यामा वाइजरे वार 25 Dual LED Hit Lamps के साथ LED Position Lamp के साथ आती है इसका Dual Hit Lamp Setup ना के बल शांदर दीखता है बलकि एकदम low power consume करके effective light भी देता है इसमें LED Tail Lamp है लेकिन इसका Indicators Normal Bulb Type है नया model Inbuilt Hazard Lamp Features के साथ आता है जो सेभी Turn Indicators को एक साथ रोशनी देता है Hazard Light Emergency में काम भी आता है और बाइक की beauty को भी बढ़ाता है अगर बाइक की instrument console के बारे में बात की जाए तो ये पूरी तरह से digital multifunction instrument cluster के साथ आता है इसका LCD console, spirometer, tachometer, trip meter, odometer और एक fuel gauge दिखाता है ये console engine की temperature और digital clock भी दिखाता है इसके console में gear position indicator भी है और ये real time fuel efficiency भी दिखाता है bike explicit और एक grab bar के साथ आता है जो कि देखने में भी काफी attractive लगता है और अगर bike की launch date के बारे में बात की जाए तो फिलाल R3 पहले से ही market में मौजुद है इसलिए ये model हमें Indian market में 2022 की middle या last में market में available मिल सकता है तो guys यही था Yamaa Wiser app R25 से जुड़ा कुछ information अगर further कोई details मुझे मिलता है तो मैं वह भी आप लोग के साथ जरूर शेर करूंगा लेकिन आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए stay home stay safe शटे कुछ है कि तो अब ड़ना ही तो झाले वीडियो में तो यह ऺदाश है झाले गल जोगी में तो ढ़िए गला बस दो भीडियो गला में वीडियो अपसे घर रभे हैं भीड़ा ऱ सकता है